आज मैं आपको ले चल रहा हूँ एक ऐसी जगा जहाँ प्राक्रितिक सुन्दरता और खुश्णुमा मौसन जो आपको जरूर खुश कर देगा जी हाँ हम चल रहे हैं यरकार यरकार में कौन को से पॉइंट आप देख सकते हैं सब बताऊंगा नए है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मैं हुराखी जैन और स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर बेंगलूरू से सिर्फ 230 किलोमेटर और इरोड से तो या मात्र 100 किलोमेटर से भी कम है इस ट्रिप को आप एक दिन में आराम से कर पाएंगे चूकि मैं रोड में था तो या सफर हमने सुबा छे बजे शुरू कर दिया था जैसे ही घाटी का रास्ता शुरू हुआ मौसम और व्यू दोनों ही खूबसूरत लगने लगे यहाँ पर करीब 20 हेरपिंग बेंट्स है रोड तो वाकई बढ़िया थी पाड़ों में इन गरम भुट्टों का मज़ा ही कुछ और है जहां हम भुट्टा खाने रुके थे उसके सामने ही यह मंदिर था यह विशाल प्रतिमा ऐसे मोड पर आपको जरूर एक बार आकर्शित करेंगी इन खूबसुरत व्यूज का थोड़ा मज़ा लेते हुए हम आगे बढ़े जैसे ही हम यरकार पहुंचे एक विजिटेरियन होटल की तलाश शुरू हुई ब्रेकफस्ट के लिए हमारी तलाश खतम हुई इस होटल स्री सर्वना भवन एलाइट पर गर्मा गरम मिडली वड़ा दोसा और गरम गरम कॉफी के बाद हम सीधा पहुंचे पहले बोटिंग के लिए दोपेर या शाम के यहां बीड बहुत बढ़ जाएगी इसलिए आप अर्ली मौनिंग ही इसे कर लीजिए कर सबसे पहले आपको एंट्री टिकेट लेनी होगी अडल्ट्स एंट्री टिकेट रुपीज 10 है और किड्स रुपीज 5 है कैमरे के भी आपको अलग से चार्जिस लगेंगे अगर आप यरकार में स्टे करना चाते हैं तो गवर्मेंट वेबसाइट और रेट्स यहां पर फ्लैश किया गया आएए अब बोट भी बुक कर लेते हैं यह है अलग-अलग प्रकार की बोटिंग के चार्जिस हमने डिसाइड किया मोटर बोट राइट का आठ लोगों के लिए हमें पड़ा करीब 600 रुपर बच्चों के लिए तो यहां एंटर्टेन्मेंट के पूरे साधन है बाहर होर्स रैडिंग है तो अंदर स्विंग बच 50 जैकेट्स पहन हम तयार हो गए चारो और फैली हर्याली इस जील को और भी ज्यादा खूबसूरत बनाती है यह कार्ड लेक को बिक लेक के नाम से भी कहा जाता है यह शहर के बिलकुल बीच में स्थित है खास बात यह है कि यहां की ठंडी हवा किसी को भी ततरो ताजा कर स करती है बोट हाउस के बिलकुल बाजू है यह इको पार्क लेक के बीच में एक द्वीब है जिसे इस ओवर ब्रिज के जरिये मुख्य भूमी से जोड़ा गया है इस द्वीब पर हीरन और मोर देखे जा सकते है लेडी सीट पर एक टेलिस्कोप है जिसके जरिये मैदानी इ इलाके को और नजदीक से देखा जा सकता है अंग्रेज शाशकों की पत्नियां इस जगह का इस्तमाल अपनी किटी पार्टी के लिए करती थी बस इसलिए नाम पढ़ गया लेडी सीट यहां से ढ़लते सूरज का नजारा बहत खूब सूरत नजर आता है सिल्क फार्म एंड रोज गार्डन यह जगह लेडी सीट के बिलकुल पास ही है यह सिल्क वर्म की ब्रीडिंग और कुकून से सिल्क प्रोडक्शन को भी देखा जा सकता है रोज गार्डन पहुंच कर आप कही तरह के गुलाबों की खुश्बू भी ले सकते हैं बच्चे अगर साथ में हो तो ऐसे किट्स एडवेंचर पार्क भी जाना जरूरी हो जाता है दिल तो अभी बच्चा है जी 10 रुपीज एंट्री चार्जेस और 600 रुपीज में 4 गेम्स प्रतिव्यक्ती घीड इतनी की हर गेम्स में आपको मिनमम आधा से पौने घंडे का वक्त लगेगा खेर तो तो समय के लिए हम भी बच्चे बन जाते हैं मैं आपको फटाफट यहां की जलकी दिखाता हूँ यरकार्ड का सफर पगड़ा पॉइंट को देखे बिना अधूरा है इस पॉइंट से पूरे शहर का मनमोहक नजारा देखने को मिलता है शेवरायन मंदिर सरवरायन पहाड़ी पर शेवरायन मंदिर स्थित है यह स्थान यरकार्ड की सबसे उची जगा है यह मंदिर स्थानिये लोगों का मंदिर है यहां रहने वाले जंजाती के लोग हर साल मही में वार्शी को सब मनाते हैं यहां के खुले बड़े मैदान और यहां से यह खुब सुरत व्यू देखने लायक है मन तो करता है कुछ समय यहीं बिदाए जाए लेकिन हमें आगे भी तो बढ़ना है चुकि हमने हेवी ब्रेकफरस्ट किया था तो सीधा चले गए कैलाश परवत सेलम में अर्ली डिनर के लिए डिनर वाले हम यहां पहले कस्टमर्स थे तो थोड़ा हमें वेट करना पड़ा आप यहां पर अम्बियंस और खाना दोनों ही पसंद करेंगे कैसा लगा यह सफर और जानकारी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेर कीजिए धन्यवाद तैंक्यू नांद्री